नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। IPL 2021 के बचे हुए मैचों के आयोजन को लेकर बीसीसीआई जगह और समय फाइनल करने में लगा हुआ है। मीडिया में आई कुछ खबरों की माने तो आईपीएल के चौदहवें सीजन के बचे हुए मैच UAE में 18 सितंबर से खेले जाएंगे। आपको बता दें, 29 लीग मैचों के बाद आईपीएल के बबल में कोरोना की सेंध के बाद 4 मई को इसे स्थगित करने का फैसला लिया गया था। अब भी 31 लीग मुकाबले बचे हुए हैं और इतने मुकाबले के लिए कम से कम 30 दिन का समय चाहिए होगा। जब सीजन रोका गया था तब दिल्ली और चेन्नई की टीमें नंबर एक और नंबर दो पर काबिज थीं। चेन्नई की टीम ने इस सीजन शानदार खेल दिखाया था। 2020 में संन्यास ले चुके महेंद्र सिंह धोनी अपने पुराने रंग में नजर नहीं आए हैं और चेन्नई के लिए कोई भी बड़ी पारी हाल में खेलने में नाकाम रहे हैं। इस बीच टीम के तेज गेंदबाज Deepak Chahar को लगता है कि Mahendra Singh Dhoni Indian Premier League 2021 के बचे हुए मैचों में धमाका करेंगे। महेंद्र सिंह धोनी पिछले सीजन और इस सीजन भी बल्लेबाजी में संघर्ष करते नजर आए। IPL 2020 में 14 मैचों में धोनी ने 200 रन बनाए थे। ये धोनी का सबसे खराब सीजन रहा था। हालांकि इस सीजन कप्तानी से तो वो कमाल कर रहे हैं, लेकिन बल्ले से अब तक कमाल नहीं कर सके हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू में Deepak Chahar ने कहा था कि एक बल्लेबाज एक ही तरीके से 15-20 सालों तक बैटिंग नहीं कर सकता है। अगर किसी बल्लेबाज ने पहले रेगुलर क्रिकेट नहीं खेला है तो फिर आईपीएल जैसे बड़े टूर्नामेंट में आकर परफॉर्म करना आसान नहीं होता। चाहर ने आगे कहा, उन्होंने हमेशा फिनिशर की भूमिका निभाई है, लेकिन अगर आप रेगुलर क्रिकेट ना खेल रहे हो तो फिर ये काम काफ़ी मुश्किल हो जाता है। चाहर ने आगे कहा, धोनी ने ये पहले भी किया है और आगे भी कर सकते हैं। 2018 और 2019 के सीजन में भी धोनी ने धीमी शुरुआत की थी, लेकिन जैसे जैसे सीजन आगे बढ़ता गया वो लय में आते चले गए थे। इसलिए IPL 2021 के दूसरे हाफ में भी आपको धोनी का जलवा देखने को मिल सकता है। आपको बता दें, इस सीजन Deepak Chahar ने भी शानदार गेंदबाजी की थी और दो बार पारी में चार-चार विकेट हासिल किए थे। धोनी पावर प्ले में चहर का जिस तरीके से इस्तेमाल करते हैं वो बहुत से दिग्गजों के लिए अभी भी हैरानी का विषय है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया के साथ।